एक बड़ी पुरानी कहावत है, अंधा मुर्गा थोथा धान, जैसा नाई वैसा जजमान। आखिर ताइवान पहुंच चुकी है पेलोसी, लेकिन पेलोसी का ताइवान पहुंचना इतना आसान नहीं था। अमेरिका को बहुत सारी चीजें करनी पड़ी और जब पेलोसी पहुंची है तब युद्ध के लिए चीन ने किस तरीके के माहौल बना दिए हैं। हालांकि जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं चीन ने भारतीय वायुसेना से भी सवाल कर दिया है। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में, बिल्कुल धमाल सा मचा हुआ है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। अमेरिका की स्पीकर नैन्सी पेलोसी की ताइवान यात्रा बहुत महत्वपूर्ण हो गई थी अमेरिका के लिए। अगर पेलोसी ताइवान नहीं जाता तो अमेरिका के साथ देने वाले देशों के अंदर संशय पैदा हो जाता। और बाइडेन ने एक लाइन में ये कह के कि इस वक्त नैन्सी पेलोसी का वहां जाना सही नहीं है, बिल्कुल संदेह खड़ा कर दिया था। लेकिन अमेरिका के जो पॉलिसी मेकर हैं उन्होंने इस बात को समझा, उनके सहयोगियों में फिर सहयोग की भावना खत्म हो जाएगी, इसलिए नैन्सी पेलोसी के विमान को ताइवान में लैंड कराया गया। ये जब ताइवान में एंट्री हो रही थी नैन्सी पेलोसी के विमान, तो आप देख सकते हैं लोग किस तरीके से खुश थे। ये ताइवानी लोग हैं जो बेहद खुश थे। अमेरिका के किसी बड़े अधिकारी का पिछले 25 साल में ये पहली यात्रा है। इसके अलावे नैन्सी पेलोसी पहली बार ताइवान भी जा रही हैं। जब ये उतरी तो इस तरीके का माहौल था वहां पे ताइवान एयरपोर्ट पे। और ताइवान एयरपोर्ट पर पहुंचने के बाद इन्होंने यही कहा कि हमने जो यहाँ पर यात्रा की है, ये यात्रा दिखला रही है कि हम लोकतंत्र के लिए समर्थन करते हैं। उन्होंने ये भी साफ किया, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं नैन्सी पेलोसी की तरफ से ये ट्वीट भी आया जिसमें ये कहा गया कि हम खुले स्वतंत्र हिंद प्रशांत क्षेत्र को आगे बढ़ाने की बात पर जोर देते हैं। मतलब नैन्सी पेलोसी ने अपना वादा पूरा किया और वो ताइवान की जमीन पर उतरी, लेकिन ये इतना आसान नहीं था। 24 फाइटर जेट नैन्सी पेलोसी के साथ साथ उड़ रहे थे। जहां आसमान में 24 अमेरिकी फाइटर जेट उड़ रहे थे नैन्सी पेलोसी के प्लेन के साथ साथ, तो वहीं पानी में ये हाल था कि रोनाल्ड रीगन और सेवेंथ फ्लीट को पूरी तरीके से तैयार कर दिया गया ताइवान स्ट्रेट के पास। अब ये दोनों जो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, ये दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर खुद ही चीन की नेवी को तबाह करने के लिए सक्षम माने जाते हैं। और चीन ने भी अपने युद्धपोतों की यहाँ पर तैनाती कर रखी है। मतलब कि अमेरिका पूरी तरीके से तैयार था, अगर किसी तरीके का हमला होता यात्रा के दौरान तो फिर अमेरिका सीधे सीधे हमले का जवाब देता। नैन्सी पेलोसी के यहाँ पहुंचने के बाद ताइवान के बड़ी बड़ी इमारतों में स्वागत के शब्द लिखे गए। इसके अलावे ताइवान ने खुशी जाहिर करी और यहाँ पर ये वहाँ पे कांग्रेसमैन से मिली और अब राष्ट्रपति से मिलेंगी। पर चीन इस समय क्या कर रहा है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं वीडियो। ये जो इलाका है ना, ये फुजियान का इलाका है और फुजियान के इलाके में लगातार टैंक्स पहुंच रहे हैं। टैंक के अलावे 21 चीनी मिलिट्री प्लेन ताइवान की एयर डिफेंस में घुसपैठ कर चुके हैं। अब जैसे ही ये ताइवान पहुंची हैं, उसके बाद 21 चीनी मिलिट्री प्लेन ने यहाँ पर घुसपैठ कर दी है और इस वक्त ताइवान पूरे हाई अलर्ट मोड पर है। अब चीन की धमकी क्या बेअसर हो गई और चीन के लिए ये मजाक का विषय क्यों बन गया है? हालांकि आपको बता दें, अभी भी चीन ये कह रहा है कि हम मिलिट्री एक्शन लेंगे और चीन ने लगभग तीन तरफ से ताइवान को घेर रखा है और ताइवान को घेर कर यहाँ लाइव फायर ड्रिल की जा रही है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल। ये ग्लोबल टाइम्स ने इस चीज को दिखलाया है कि हमने किस तरीके से ताइवान के चारों तरफ घेर कर युद्धाभ्यास करना शुरू कर दिया है। ये उन्होंने मैप भी शेयर किया है और उन्होंने दिखाया है कि हमने ताइवान आइलैंड को छह तरफ से घेर लिया है और छह तरफ से हम फायर ड्रिल कर रहे हैं, यानी कभी भी यहाँ लड़ाई के माहौल बन सकते हैं। इसके अलावे ग्लोबल टाइम्स ने ये तक साफ कर दिया है कि पीएलए यहाँ पर मिलिट्री ऑपरेशन चलाएगा, इसलिए चलाएगा क्योंकि पेलोसी ने ताइवान की यात्रा की है। अब यहाँ पर हालात टेंशन वाले बन गए हैं। टेंशन वाले इसलिए हालात बन गए हैं क्योंकि पीएलए अगर कोई एक्शन नहीं लेता है, यानी कि चीनी आर्मी अगर कोई एक्शन नहीं लेता है, तो फिर जिनपिंग के लिए तीसरे टर्म में राष्ट्रपति बनना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इस वक्त लगातार ये जो फुजियान इलाका है, उस फुजियान इलाके में मिलिट्री पहुंच रही है। अब सोचेंगे आप, फुजियान में क्यों पहुंच रही है मिलिट्री, बड़ी संख्या में टैंक वगैरह क्यों उतारे जा रहे हैं? तो दरअसल फुजियान और ताइवान को देखिए, ये बिल्कुल आसपास है। यही वजह है कि फुजियान में पहुंच रहा है टैंक और चीनी आर्मी। अब अमेरिकी हाउस की अध्यक्ष नैन्सी पेलोसी चीन की तमाम धमकियों को धत्ता बताते हुए ताइवान पहुंच चुकी हैं। उनकी इस यात्रा के जवाब में चीन ने ताइवान के चारों तरफ युद्धाभ्यास, लाइव फायर ड्रिल करने का ऐलान कर दिया है। लेकिन कई रिपोर्ट्स ऐसा मान रहे हैं कि पेलोसी के ताइवान पहुंचते ही चीनी लड़ाकू विमानों की गतिविधियां काफी बढ़ गई हैं। अब ऐसे में सवाल उठता है कि चीन नैन्सी पेलोसी की ताइवान यात्रा के जवाब में अमेरिका के खिलाफ कैसी कार्रवाई कर सकता है। हालांकि कूटनीति और सैन्य जानकारों का मानना है कि दोनों देशों के बीच युद्ध की संभावना ना के बराबर है। इसके बावजूद चीन अपने नाराजगी को जताने के लिए एक छोटा युद्ध जरूर कर सकता है। हाँ, बड़ा युद्ध कब हो जाता? जब नैन्सी पेलोसी के विमान को मारकर गिरा देता चीन, तब ये एक बड़े युद्ध के रूप में बदल सकता था। खैर, अब देखना होगा कि क्या ताइवान के ऊपर युद्ध करता है या फिर ऐसे ही यहाँ से वापस फिर पेलोसी निकल भी जाएंगी, क्योंकि आपको बता दें एक इतिहास रहा है चीन का। रूस में चीन के ऊपर जब मजाक किया जाता है, कोई धमकी देता है, तो कहा जाता है चीन का फाइनल वार्निंग दे रहे हो। ऐसा इसलिए कि ताइवान मुद्दे को ही लेकर चीन ने 900 चिट्ठियां लिखी थी हर दो दिन बाद, और हर चिट्ठी में लिखा था ये हमारा फाइनल वार्निंग है, ये हमारा फाइनल वार्निंग है। तो एक तरीके से चीन की वार्निंग एक मजाक है और उससे ज्यादा कुछ नहीं। अब जहां एक तरफ ताइवान में चीन की क्लास लगी है, तो वहीं दूसरी तरफ एलएसी पर भी भारत ने जिस तरीके से बड़े स्केल पर फाइटर जेट की तैनाती शुरू कर दी है, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना शुरू कर दिया है, इसे देखते हुए अब चीन में खलबली मची हुई है। और चीन ये कह रहा है कि हमें बड़ा कंसर्न जाहिर होता है कि भारत ने फाइटर जेट की तैनाती क्यों शुरू कर दी है और ये छोटे-छोटे जो ऑपरेशंस या सोर्टी है ये क्यों चला रहा है भारत। वैसे आपको बता दें, भारत ने भी अपने हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट को सॉर्टी करवाना शुरू कर दिया है। कथित तौर पर अब ये भी सीमा के पास गतिविधियों को बढ़ा रहे हैं, जिससे टेंशन हो रही है चीन को। ताइवान मामले को अभी तक तो संभाल नहीं पाया, अब चीन भारत से सवाल कर रहा है कि भारत ऐसा क्यों कर रहा है। मतलब एक तरफ ताइवान में क्लास लगी हुई है और दूसरी तरफ भारतीय सीमा में लगी हुई है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।